नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई कर लिया है, तो फाइनली आज की डेट में उन सभी छात्रों की scholarship आने वाली है। तो आज आप सबको ये काम तुरंत से कर लेना है, अभी कर लेना है, ताकि आप सबकी scholarship आ पाए। गाइस, अगर आपने अभी तक करेक्शन नहीं किया है तो आपके लिए ये काम बहुत ज़्यादा आवश्यक है। एंड जिन छात्रों ने करेक्शन कर लिया है तब भी उनको ये काम कर लेना है, ताकि उनकी scholarship उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाए। तो गाइस, ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए अपना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, मैं आपको बता दूं, आपको गूगल पे आना है। मैं आपको जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा आपको वैसे वैसे वो काम कर लेना है, नहीं तो गाइस आपकी scholarship नहीं आ पाएगी, तो आप परेशान भी हो जाएंगे। तो गाइस, आपको क्या करना है, गूगल पे सर्च कर लेना है बेस्ट रोजगार डॉट कॉम। यहाँ पे आप देख पाएंगे, आपको यहाँ पे साफ साफ दिख रहा होगा बेस्ट रोजगार डॉट कॉम। तो गाइस, यहाँ पे सर्च करने के बाद आपको आना है, यहाँ पे जैसे आप सर्च कर लेते हैं आपके सामने बेस्ट रोजगार डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट यहाँ पे दिख जाएगी, आपको इसी पे क्लिक करना है। और गाइस, मैं आपको बता दूँ, ये काम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये काम कर लेंगे तो डेफिनेटली आपकी scholarship आएगी, अन्यथा आपकी scholarship नहीं आ पाएगी। तो गाइस, यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया है ना, आपको इसके बाद स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद मैं यहाँ पे आपको सीधा scholarship वाले सेक्शन में लेके चलता हूँ, वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा। ओके, तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ सॉरी यहाँ पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, सॉरी यहाँ पे तो गाइस यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा दिख रहा होगा न्यूज scholarship. एंड गाइस, इसके बाद जब हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आप साफ साफ देख पाएंगे UP scholarship status 2021 UP scholarship status. तो गाइस, आपको इसी वाले लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ एड्स आएंगे, आपको कैंसिल कर लेना है। एंड कैंसिल करने के बाद गाइस आपको स्क्रॉल करना है। एंड गाइस, यहाँ पे आपको स्टेट टू सॉरी स्टेटमेंट भी बताया गया है कि आपकी scholarship कब से कब तक आएगी, किनकी कब से कब तक आएगी। यहाँ पे आप पढ़ लेना, ध्यान से पढ़ लेना, आपको आइडिया हो जाएगा गाइस। ओके, यहाँ पे आप देख पाएंगे तीस नवंबर उन्नीस नवंबर आप पढ़ लेना। मैं इस, मैं ये सारी चीज़ें पढ़ के नहीं बताऊंगा, आप खुद से पढ़ लेना ताकि आप सबको आइडिया हो जाए। बट मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कौन सा काम कर लेना है ताकि आपकी scholarship आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाए। अगर आपने करेक्शन नहीं किया है तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस, यहाँ पे आपको एक, यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे ना, आपको यहाँ पे दिख जाएगा एक चीज़, यहाँ पे यहाँ पे आप देख यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा check Aadhaar linking status with bank for all and click here. Guys, मैं आपको क्यों ये बता रहा हूँ, पहले आप इसको जान लो ताकि आप सब ये काम कर लो। देखिए, आपकी scholarship जो भी आती है वो आपके आधार कार्ड के थ्रू आ रही है, ना कि आपके बैंक अकाउंट के थ्रू आ रही है। अगर आपका आधार कार्ड आपके बैंक से लिंक होगा स्टेटस, तो आपका डेफिनेटली scholarship आ जाएगा, चाहे आपका करेक्शन हुआ रहे या फिर ना हुआ रहे। अगर मेन चीज़ आपका नहीं हुआ रहेगा, क्योंकि आपको मैं बता दूँ, आपके जितने भी बैंक्स हैं, मान लीजिए आपके चार बैंक थे ना, तभी आपको ये काम कर लेना है ताकि आपका अगर आधार कार्ड सही रहेगा ना तो डेफिनेटली आपका scholarship आएगा। आप किसी भी बैंक अकाउंट में आ सकता है, ऐसा नहीं है कि जो आपने बैंक अकाउंट दिया है उसी में ही आएगा।
अगर आपने आधार कार्ड से कई बैंक बैंक लिंक किए हैं तो किसी में भी आ सकता है, क्योंकि आपका scholarship अब APBS के माध्यम से भेजा जा रहा है, ना कि PFMS के माध्यम से भेजा जा, जा रहा है। तो गाइस आपको प्लीज़ ये काम कर लेना है। आपको पता भी होगा APBS के मतलब कि आधार बेस पेमेंट, ओके, मतलब आधार बेस पेमेंट। तो गाइस उसके, उसी के थ्रू आपका पेमेंट भेजा जाता है। तो आपको क्या करना है यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपका अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाल लेना है, जरूर से कर लेना गाइस। अगर आपने करेक्शन नहीं किया है तो डेफिनेटली कर लेना, अगर आपने करेक्शन कर रखा है फिर भी आपको यह काम कर लेना है ताकि आप सबकी scholarship APBS के माध्यम से आ पाए, आधार, आधार के माध्यम से आ पाए। उसके बाद गाइस यहाँ पे आप कैप्चर कोड डाल लीजिएगा, जो भी आपका यहाँ पे कैप्चर कोड रहेगा। उसके बाद सेंड OTP पे क्लिक करिएगा। सेंड OTP पे क्लिक करने के बाद अपना आप वहाँ पे OTP डाल के सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद गाइस आपका सब कुछ काम क्लियर हो जाएगा, आपकी डेफिनेटली scholarship आ जाएगी। अब कब तक आएगी गाइस मैं आपको बता दूं, आज की डेट में मैंने DWO से मैंने बात करा है कि उन्होंने खुद बताया है कि आज 12 बजे रात तक या फिर 4 बजे तक scholarship रिलीज होने वाली। किन की, किन छात्रों की होने वाली है, जितने भी छात्र हैं एससी के, उन एससी और माइनॉरिटी के जितने भी छात्र हैं ना, उन सभी छात्रों की scholarship. तो गाइस आपको ना ये काम कर लेना है और आपकी scholarship जितने भी छात्र हैं एससी के एंड माइनॉरिटी के, उनकी scholarship आज की डेट में आने वाली है। तो DW से अगर आपको रिकॉर्डिंग में सुनना है तो मैंने रिकॉर्डिंग भी कर रखा है, बट वीडियो बड़ा होने की वजह से मैं नहीं सुना सकता हूँ, बट अगर आपके कमेंट्स आएंगे तो डेफिनेटली मैं आपको सुना दूंगा। अब चलिए गाइस, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे उनका भी रिप्लाई कर दूँ ताकि उन सबको भी पता चल पाए कि उनकी scholarship में जो प्रॉब्लम्स है उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है।
तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे कुछ बच्चों ने यहाँ पे कमेंट कर रखा है, यहाँ पे बोल रहे हैं कि सर मेरा चार बारह इक्कीस से PFMS पर शो हो रहा है, क्रेडिट नहीं हुआ है। तो इनके लिए मैं क्या बताऊँ, देखिए गाइस आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने बैंक में आपको कस्टमर केयर नंबर होता है वहाँ पे कॉल करना है। आप जब भी जहाँ से अपना PFMS check कर रहे होंगे वहाँ पे आपका वहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी होगा, वही ट्रांजैक्शन आईडी अपने आप बैंक में ट्रांसफ़र करो, उनको बोलो कि सर मेरा ट्रांजैक्शन आईडी यही है, ये मेरे, मेरे, मेरे लिए scholarship का फंड इशू हो चुका है बट मेरे बैंक में अभी तक क्रेडिट नहीं हुआ है। वही ट्रांजैक्शन आईडी आप बोलेंगे तो आपका scholarship का फंड आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाए बैंक के द्वारा, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा आपका scholarship भेज दिया गया है। बस गाइस आपको मैं बता दूं यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे बस आपका बैंक के थ्रू आपका scholarship आपके बैंक में क्रेडिट नहीं किया गया है तो आपका ट्रांजैक्शन आईडी होगा वही आप बोलना। अब मैं आपको दिखा दूं ट्रांजैक्शन आईडी कैसा होता है, पहले इसको भी आप देख लो। तो गाइस यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पाएंगे, यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा होगा क्रेडिट ट्रांजैक्शन आईडी, यही है गाइस आपका ट्रांजैक्शन आईडी, यही है, यही आपको अपने बैंक में देना है। अगर आपका अंडर प्रोसेसिंग शो कर रहा है तो आपको यही काम करना है, आपकी scholarship हंड्रेड परसेंटेज गारंटी के साथ आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो ये काम फर्स्ट, फर्स्ट आप लोग पहले कर लेना। अब गाइस मैं आपको यहाँ पे बता दूं ना, यहाँ पे आप साफ साफ चीज़ यहाँ पे कर लेना सर। तो गाइस ये क्लियर हुआ। अब देखिए गाइस यहाँ पे अंडर प्रोसेसिंग, बहुत से बच्चों का अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है, इसीलिए मैंने ये आइडिया दिया है। आपका ट्रांजैक्शन आईडी आपको यही बताना है क्योंकि बहुत से बच्चों ने यही कमेंट कर रखा है। अब गाइस नेक्स्ट कमेंट की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बोल रहे हैं भाई रिजल्ट नॉट डिक्लेयर भरने वाले स्टूडेंट का scholarship आएगा कि नहीं। देखिए गाइस, मैंने आपको जो बताया है ना, इसीलिए मैंने आपको बताया कि आप सब अपना आधार कार्ड लिंक कर लो, क्योंकि सबसे ज़्यादा कमेंट यही सब आ रहे थे, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बता रखा है। यहाँ पे ये भी देख लीजिएगा, the service you are looking for is currently unavailable बता रहा है। तो गाइस ऐसा बहुत से बच्चों का इशू है, इसीलिए मैंने आपको बता दिया है। तो डेफिनेटली आप सब वेट कर लो, डेफिनेटली आपकी scholarship हंड्रेड परसेंटेज आ जाएगा। एंड यहाँ पे ये भी है, उमंग ऐप पर पुराना स्टेटस शो हो रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आपका रियल शो हो रहा है। अगर आपको चेक करने नहीं आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो ये काम कर लेना आप। तो गाइस बहुत सारे कमेंट्स हैं यहाँ पे आप देख पाएंगे, तो आपको मैंने जैसे जैसे मैंने बताया है आप वो काम कर लेना। अगर आपको अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप सब कमेंट कर देना, और नहीं तो आपको मैं अगर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम आपको है गाइस तो मैं आपको यही बताऊंगा कि आप सब डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, वहाँ से आप सब मेरे से डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर कर अपना हेल्प ले पाएंगे अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम है तब। नहीं तो गाइस क्या अभी बहुत से बच्चे कमेंट एक साथ में करने लग जाएंगे तो मैं रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, तो प्लीज़ ऐसा मत करना। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पर कंटेक्ट कर सकते हैं। गाइस यही सारी न्यूज़ थी, अगर आपको अभी कोई इशू है तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको इसी तरह मैं आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में रिप्लाई कर दूंगा। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye guys.